मालदा रेल मंडल द्वारा सोलह सितंबर से दो अक्टूबर तक स्वच्छता पखवाड़ा सप्ताह मनाया जा रहा है। इसी बाबत bhagalpur के रेलवे स्टेशन परिसर में सफाई अभियान कार्यक्रम का आयोजन किया गया। रेलवे स्टेशन पर स्वच्छता अभियान कार्यक्रम के तहत bhagalpur विधायक अजीत शर्मा के अलावे दर्जनों रेलवे कर्मी व यात्री मौजूद थे, जिन्होंने अपने हाथ में झाड़ू लेकर पूरे स्टेशन परिसर को स्वच्छ बनाने का संकल्प लिया। वहीं bhagalpur के विधायक अजीत शर्मा ने कहा कि रेलवे स्टेशन परिसर में व्याप्त स्वच्छता अभियान कार्यक्रम अपने आप में बेमिसाल है। ऐसे सामूहिक जगह को स्वच्छ व साफ रखना बहुत ही जरूरी है।
बात है कि हम लोग महात्मा गांधी के अवसर पर एक अक्टूबर को, सबसे बड़ी बात है कि रेलवे के द्वारा आज bhagalpur जंक्शन पर ये सफाई अभियान शुरुआत की गई है। हम लोग आज बाद में और भी जगह करेंगे, लेकिन सबसे पहले रेलवे के सभी कर्मचारी को हम बधाई देते हैं, शुभकामना देते हैं। आप जिस तरह से सफाई कार्यक्रम में लगे हैं, क्योंकि पूरे देश में सबसे बड़ा रेल मंत्रालय होता है और सभी पदाधिकारी जिस तरह से उत्साहित है सफाई के अभियान में, सबको धन्यवाद देते हैं, शुभकामना देते हैं। इसी तरह मिलजुल के रेल को आगे बढ़ाइए और देश को आगे बढ़ाने का।
के तहत हम लोग सब ये bhagalpur स्टेशन पर आए हैं और दस बजे से हमारी स्वच्छता अभियान शुरू हो चुकी है और इसमें हम बहुत शुक्रिया शुक्रगुजार हैं, आभारी हैं। हमारे माननीय विधायक साहब आए हुए हैं, एन जी ओ के लोग आए हुए हैं, दो दो एन जी ओ हैं, हमारे रेलवे कर्मचारी, हमारे पैसेंजर, पब्लिक सब इसमें भाग ले रहे हैं बढ़ चढ़ के। और हम लोग को पूरा संकल्प है, पूरा विश्वास है कि हम लोग bhagalpur स्टेशन को, आसपास के परिसर को स्वच्छ बनाएंगे।
बिहार सरकार के समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी bhagalpur पहुंचे। आज बांका में कर्पूरी ठाकुर संवाद को आयोजित करने का कार्यक्रम सुनिश्चित था। इसी दरमियान उन्होंने bhagalpur के अतिथि कक्ष में एक प्रेस वार्ता के दौरान केंद्र सरकार पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा कि दो हज़ार चौबीस में जनता भाजपा को जड़ से उखाड़ फेंकेगी और इंडिया अलायंस की सरकार बनेगी। वहीं उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ वायदे करने का काम करती है, जमीनी स्तर पर उनके कोई काम नहीं हो पाते। जनता समझदार है, अब उनके झांसे में नहीं आने वाली। वहीं उन्होंने राजद नेता मनोज झा के ठाकुर वाले कविता के बयान पर टिप्पणी करते हुए कहा कि यह कोई मसला नहीं है, इसको तूल देने की कोई जरूरत नहीं है। इसमें ऐसा कुछ नहीं कहा गया जो राजपूत इसे अपने ऊपर ले लिए हैं। वहीं उन्होंने मुकेश सहनी पर कटाक्ष करते हुए कहा कि वो भाजपा में ही रहेंगे, किसी भी हालत में इंडिया अलायंस के साथ वो नहीं आने वाले। उन्हें पता है कि हमारा आरक्षण तभी मिलेगा जब इंडिया अलायंस की सरकार बनेगी।
और मंत्री पद से हटा दिया। इनका जो चार विधायक थे, चारों को अपने कब्जा में ले लिया। यही तो हम लोगों का मांग है और यही तो हम लोग का कारण है कि हम लोग भारतीय जनता पार्टी से अलग हुए हैं। वह किसी को भी आगे नहीं बढ़ने देना चाह रही है। और आज हम लोग पूरे दावा से कह सकते हैं जिनकी आप चर्चा कर रहे हैं वो दूसरे गठबंधन में नहीं जाने वाले हैं। एक तरफ आज तक हम लोगों ने यह नहीं सुना है कि कोई भी जनप्रतिनिधि और कोई भी राजनीतिक दल जनता से कसम खिलाता हो। ये पहले लोग हैं जो समाज के लोगों से कसम खिलवा रहे हैं कि आप अपना वोट नहीं बेचिएगा। इसका मतलब आप अपने समाज को नीचा दिखाने का काम कर रहे हैं। आपका समाज इससे पहले कब वोट बेचा है यह आपको स्पष्ट करना चाहिए। और कसम हर हाल में जो राजनीतिक दल के लोग हैं, जो जनप्रतिनिधि हैं, उनको कसम खाया जाता है कि हम जनता का सेवा करेंगे। ये उल्टा जनता से कसम खिलवा रहे हैं और हम कह रहे हैं कि ये कहीं नहीं जाएंगे। ये भारतीय जनता पार्टी के लिए आज भी काम कर रहे हैं और आगे भी ये भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करेंगे। दूसरी तरफ हम आपको आप आप लोग को भी नज़र में दे रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार चौबीस में आने वाली नहीं है। ये बात हर तरह से स्पष्ट हो चुका है। और ये जाएंगे भारतीय जनता का पार्टी के साथ। तो भारतीय जनता पार्टी तो इनके जो मांग है, जो राज्य सरकार का माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी एस सी एस टी के लिए भेजा, उसको जब रद्द चुक कर चुकी है तो अब दोबारा इनको जब सत्ता में ही नहीं आएगी तो इनका आरक्षण का मांग पूरा कैसे होगा। इसलिए सीधा सीधा जो निषाद समाज है उनको ठगने का, उनको बरगलाने का, उनको भ्रम में डाल करके अपना राजनीतिक रोटी सेकने का ये काम कर रहे हैं। और ये जनता में भी अब यह इस बात की जानकारी हो चुकी है, इनका अब राजनीति ज़्यादा दिन तक चलने वाली नहीं है।
bhagalpur के तातारपुर थाना क्षेत्र के नया बाजार की रहने वाली कंचन कुमारी नामक महिला ने ससुराल में ही जहर खा लिया। महिला को तड़पता देखकर ससुराल वालों ने महिला हेल्प डेस्क को इसकी सूचना दी, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और गंभीर हालत में महिला को इलाज के लिए जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा अस्पताल ले गई, जहां डॉक्टर महिला का इलाज कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि महिला का पति बेंगलोर में नौकरी करता है और किसी बात को लेकर ससुराल में महिला को ससुराल वालों से लड़ाई हो गई थी। इसके बाद महिला ने जहर खा लिया, लेकिन समय रहते ही ससुराल वालों को इसकी सूचना मिल गई, जिसके बाद पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए महिला को इलाज के लिए भर्ती कराया है। वहीं अभी इस मामले को लेकर कोई भी कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सी पी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक छः घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सी पी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है।
पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलंब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल भागलपुर इकाई द्वारा तिलका मांझी शौर्य जागरण यात्रा का आयोजन किया गया। यह शौर्य जागरण यात्रा अट्ठाईस सितंबर से प्रारंभ किया गया है, जो आज भागलपुर पहुंची और नगर भ्रमण किया गया। आज की यह शौर्य यात्रा सबौर से प्रारंभ की गई थी। विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल द्वारा सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ताओं के हाथ में विजय ध्वज लेकर जय श्री राम के नारे लगाते दिखे। वहीं प्रशासन के द्वारा सुरक्षा के इंतजाम किए गए थे।
जागरण यात्रा पूरे देश भर में निकल रहा है, उसी के निमित्त जो है अपना इस भागलपुर विभाग और मुंगेर विभाग का तिलका मांझी सौर जागरण यात्रा निकल रहा है। और जो हमारा जो उद्देश्य है, प्रत्येक हिंदू युवाओं को अपने जो वीर महापुरुष बलिदान और जितने भी हिंदू समाज के व्यक्तियों ने इस राष्ट्र के लिए, इस धर्म के लिए, इस जन्मभूमि के लिए बलिदान दिया है, उसको नमन करते हुए, हिंदू युवाओं को याद दिलाते हुए, जागरण करते हुए यह यात्रा निकाल निकाली जा रही है। यह यात्रा जो है बांका के मंदार पर्वत से प्रारंभ होकर के आठ अक्टूबर को पटना में बहुत बड़ी धर्म सभा के साथ जो है समापन होगा। और रामलला का मंदिर जो बनकर के तैयार है, उसकी प्राण प्रतिष्ठा भी पंद्रह जनवरी से चौबीस जनवरी के बीच प्रारंभ हो जाएगी। उसके बाद सभी हिंदू समाज से आह्वान करने के लिए भी आए हैं कि आप सब सौ परिवार वहाँ जा कर के दर्शन करें और इसका अपने हम सबके जो आराध्य हैं प्रभु श्री राम, उनका हम सबको आशीर्वाद मिले। ऐसी रामराज्य की योजना से जो है पूरे दक्षिण बिहार प्रांत में जो है यात्रा निकाली जा रही है हिंदू युवाओं को लेकर के।
भाजपा के कार्यकर्ताओं ने गांधी जयंती के एक दिन पूर्व शहर के सभी महापुरुषों के स्टेचू को साफ व स्वच्छ किया। साथ ही शहर के गली मोहल्ले की भी सफाई की। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन को लेकर चलने वाले कार्यक्रम के तहत आज स्वच्छता अभियान कार्यक्रम को रखा गया, जिसमें भाजपा भागलपुर इकाई के कई प्रकोष्ठ के दर्जनों कार्यकर्ता व पदाधिकारी उपस्थित थे। स्वच्छता अभियान कार्यक्रम के तहत भाजपा के रोहित पांडे, भागलपुर जिला अध्यक्ष संतोष शाह के अलावा दर्जनों कार्यकर्ता मौजूद थे।
कल दो अक्टूबर से पूर्व भारतीय जनता पार्टी के द्वारा प्रधानमंत्री मोदी जी के जन्मदिन के अवसर पर जो सेवा सप्ताह मनाया जा रहा है, उसके उपलक्ष्य में आदरणीय पूज्य बापू जी को जो स्वच्छांजलि के माध्यम से यह श्रद्धांजलि देने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है और स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत और समृद्ध भारत बनाने की जो कल्पना माननीय प्रधानमंत्री जी को है, इस स्वच्छता के माध्यम से उस कल्पना को साकार करने में हम सभी पार्टी के कार्यकर्ता और समाज के लोग लगे हैं।
देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर पूरे भारतवर्ष में महात्मा गांधी के जयंती के पूर्व स्वच्छ भारत मिशन के तहत और स्वच्छ भारत की स्वच्छांजलि श्रद्धेय गांधी जी को समर्पित करने के लिए पूरे भारतीय जनता पार्टी परिवार सड़कों पर निकलकर सभी महापुरुषों की प्रतिमा की साफ सफाई, गली मोहल्ले के स्वच्छता अभियान हम लोग चलाकर और महात्मा गांधी जी को सच्ची श्रद्धांजलि।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर देश में स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में bhagalpur के महेशपुर काली मंदिर के प्रांगण में यह स्वच्छता अभियान भाजपा के महिला प्रकोष्ठ के कार्यकर्ताओं द्वारा चलाया गया। इस स्वच्छता अभियान कार्यक्रम में बड़ी संख्या में भाजपा की महिला कार्यकर्ताओं ने हिस्सा लिया। वहीं भाजपा नेत्री प्रीति शेखर ने कहा कि जिस प्रकार पूरे देश में प्रधानमंत्री स्वयं हाथ में झाड़ू उठाकर स्वच्छता का संदेश दे रहे हैं, उससे यह प्रतीत होता है कि स्वच्छता के प्रति कितने जागरूक है। उनसे प्रेरणा लेकर हम लोगों को भी अपने गाँव, समाज और देश को स्वच्छ रखने का संकल्प लेना चाहिए।
आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर पूरे देश में स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। उसी क्रम में महिला मोर्चा की तरफ से आज महेशपुर काली मंदिर के प्रांगण में हम लोगों ने स्वच्छता अभियान चलाया, जिसमें बड़ी संख्या में महिलाएं एकत्रित हुई और उन्होंने स्वच्छता का कार्यक्रम संपादित किया। आज पूरे देश में जिस प्रकार से प्रधानमंत्री जी स्वयं झाड़ू उठाकर स्वच्छता का संदेश दे रहे हैं, उससे यह प्रतीत होता है कि वो एक स्वच्छता के प्रति कितने जागरूक हैं और वो करोड़ों देशवासियों के लिए प्रेरणा का का, का कार्य कर रहे हैं। आज हम सब लोग उसी प्रेरणा से कि हमें अपनी सफाई का के लिए स्वयं हमें चिंता करनी चाहिए, हमें आसपास की सफाई स्वयं करनी चाहिए और यह संदेश यदि सब लोग आत्मसात करेंगे तो निश्चित रूप से भारतवर्ष में कहीं भी गंदगी नहीं दिखेगी। हम सबों ने यह संकल्प लिया है कि आसपास हम।
आनंद शुक्ला को भारत सरकार मंत्रालय के द्वारा समस्त बिहार राज्य के लिए एफ सी आई भारतीय खाद्य निगम के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। इसको लेकर आज सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के दौरान मुख्य अतिथि के रूप में bhagalpur सांसद अजय कुमार मंडल, विशिष्ट अतिथि के रूप में डॉक्टर मृत्युंजय कुमार आजाद उपस्थित थे। वहीं कार्यक्रम के आयोजक सोलंकी डिफेंस एकेडमी के निदेशक रंजीत सिंह सोलंकी के अलावा शहर के कई गण्यमान्य लोग उपस्थित थे। वहीं सांसद अजय मंडल ने आनंद शुक्ला को भारत सरकार मंत्रालय के द्वारा समस्त बिहार राज्य के लिए भारतीय खाद्य निगम के सदस्य के रूप में नियुक्ति को लेकर उन्हें बधाई व शुभकामनाएं दी।
गवर्नमेंट का जितना भी गाइडलाइंस है उसको मैं पूरा का पूरा पालन करूँगा। इसका पूरा नॉर्म्स है, सर्कुलर है, तो ये जो भी गवर्नमेंट के द्वारा गाइडलाइंस है सारा का सारा पालन तो करना है मेरा काम है। मैं बिल्कुल आज तक सब चीज़ में खरा उतरा हूँ और खरा उतरूंगा। भारत सरकार ने इस लायक मुझे समझा, इस पद पे मुझे नियुक्त किया गया, इसके लिए मैं भारत सरकार का आभार।
bhagalpur के तिलका मांझी स्थित विवाह भवन में राढ़ी बांधव समिति बिहार का महाधिवेशन आयोजित किया गया, जिसमें समाज के कई बुद्धिजीवी और समाज की महिलाएं और युवतियों के साथ साथ काफी संख्या में समाज के पुरुषों ने भी महासम्मेलन में हिस्सा लिया। वहीं इस दौरान वक्ताओं ने समाज में मजबूती लाने और समाज के कमजोर लोगों का उत्थान कैसे हो, इसको लेकर चर्चा की। समाज में गरीब परिवारों की बच्चियों का विवाह करने को लेकर समाज के लोगों को बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने का आग्रह किया गया। bhagalpur जिले के नाथनगर थाना क्षेत्र के शंकरपुर चवनिया दियारा में आकाशीय बिजली गिरने से एक किसान की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि मृतक अशोक मंडल पेशे से किसान था। इस घटना के बाद परिजनों में कोहराम मच गया है। मृतक की पहचान सच्चिदानंद नगर निवासी अशोक मंडल के रूप में हुई है, जो वर्तमान में शंकरपुर चवनिया दियारा में बासा बनाकर रहते थे और पशु की देखभाल करते थे। मिली जानकारी के मुताबिक मृतक किसान पशु चराने के लिए बासा के समीप गया था, तभी तेज बारिश होने लगी। अचानक से तेज गर्जना के साथ आकाशीय बिजली की चपेट में आने से उसकी मौत मौके पर ही हो गई। स्थानीय किसानों की मदद से मृतक की पत्नी बगरो देवी ने उसे हिलाया डुलाया, लेकिन कुछ हलचल नहीं हुई और वो रोने बिलखने लगी। इस घटना के बाद परिजनों में कोहराम मच गया है। सभी का रो रो कर बुरा हाल है। मृतक किसान को छह पुत्री व तीन पुत्र है। वहीं घटना की सूचना मिलते ही नाथनगर थाना पुलिस ने मौके पर पहुंचकर सबको अपने कब्जे में ले लिया और थाने ले आई और कागजी कार्रवाई करते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मृतक की पत्नी बगरो देवी ने बताया कि जोरदार बारिश हो रही थी, तभी अचानक से आकाशीय बिजली गिरी, जिसकी चपेट में वो आ गए, जिससे उसकी मौत हो गई।
ठनका ऊपर से हम फेंका देलकै हमरा आदमी के मचानी पर गिरा देलकै। बस हम भिया हो गेलै नहीं तऽ हम कोन मुनि लेलियै, कोन मुनि लेलियै, नहीं कोन मुनि के हम निकलै छी नहीं देखै छी हमरा आदमी नहीं है, बस झोला झमारा लेलियै आदमी केना कर रहल।
की करै नहीं वहाँ?
की करै ले भाई चरा रे दिराम रहै छै, दिराम घरे छै हमरो।
जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल मायागंज में आज सफाई कर्मी प्रदर्शन करते दिखे। उन्होंने कहा कि सफाई कर्मियों की छटनी की जाएगी, जिससे हम लोग आक्रोशित हैं। हम लोग दो हज़ार छह से यहां कार्यरत है, लेकिन अचानक हम लोगों को हटाया जाएगा तो हम लोग अपने परिवार का भरण पोषण कैसे करेंगे। एक तरफ जहां अधीक्षक प्राइवेट कंपनी के एजेंसी से मिलते रहते हैं, वहीं प्राइवेट कंपनी की एजेंसी दूसरी ओर अधीक्षक से मिलने की बात कहती है। हम लोगों का कोई भी काम नहीं हो पा रहा है। अगर हम लोगों की बातें नहीं मानी गई तो उग्र प्रदर्शन होगा। फिर भी आगे बात नहीं हुई तो भूख हड़ताल पर हम लोग चले जाएंगे और काम बंद कर देंगे।
कि विगत हम लोग दो हज़ार छह से काम कर रहे हैं और आए दिन नई नई एजेंसियां आती रहती हैं और हम लोगों को हमेशा बरगलाने का काम करता है, हटाने का काम करता है, जिसके लिए हम लोग यहाँ दो हज़ार छह से काम करते हैं, जिससे कि हम लोगों का दाल रोटी चलता है, बाल बच्चे को इसी से पढ़ाने का काम करते हैं। अगर हम लोग को अचानक हटाकर अगर हम लोगों के साथ में अगर इस तरह का शोषण किया जा रहा है तो हम लोग भी चुप नहीं बैठेंगे। क्योंकि सुपरिटेंडेंट साहब का कहना है कि आप एजेंसी से मिलिए, एजेंसी कहता है सुपरिटेंडेंट से मिलिए, ये इन दोनों के बागडोर का काम है और हम लोगों को परेशान किया हुआ है। अगर ये हम लोग जो है कि अभी हम लोग सारे पदाधिकारी को जो है कि एक आवेदन के माध्यम से सूचित कर दिए हैं कि हम लोग इस तरह का मामला है, अगर हमारा उचित निर्णय नहीं किया गया तो हम लोग पाँच तारीख से या और छः तारीख के अंदर हम लोग जो है हड़ताल करेंगे और छः से लेकर दस तक उचित निर्णय होने पर अगर हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो ग्यारह से हम लोग भूख हड़ताल पर जाएंगे। और अगर हमारे कर्मी को किसी भी प्रकार का अप्रिय घटना घटती है तो इसका जवाबदेही ना हमारा कर्मचारी होगा बल्कि यहाँ के अधीक्षक और एजेंसी के लोग होंगे।